हेलो फ्रेंद्स मैं हुँ विकास और आप देख रहे हैं Art Magic by विकास आप सभी का मेरी चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है तो मेरी तरफ से आप सभी को happy holy यह रंगों का तेवहार holy आप सभी को बहुत बहुत मुबारक हो तो आज हम holidays related special वीडियो लेके आचुके हैं आप सभी के लिए आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा कलरफूल होने वाली है विकुज यू किन सी दे कालर इस इन देर तो इसलिए मैं आप सभी के लिए आया हूं एक होली रेलेटिद प्यारी वीडियो तो बिना से में गवाए लेट जुप होली खेल रहे हैं तो इसके अंदर मैंने एक कैरीसीलाटकी बनाएं रडिका बनाया है अड़ यहां पर सबसे पहले मैंने इससे पेंसल से ड्रॉप करके रेडि कर लिया है अब मैं इसकी एक ब्लाक पर्मनेंट मारकर से जो पतला वाला होता है उससे मैं इसकी आउटलाइन में से गुलाल को हवा में फेक रहा है एन इन दोनों ही बच्चों के ऊपर खूब सारे होली के बहुत सारे colors हमें देखने को मिल रहे हैं इस तरीके से मैंने इस ड्रोइन को कुछ बनाया है अब मैं पूरी तरीके से इसका जो outlining work है उसे बनाके complete कर लेता हूं अब मैं यहां पर इनको कला करना शुरू करता हूं यहां पर मैंने अपने फाइबर कैस्ट के जो कनेक्टर पैंस है उन्हें यूज करके आज की मैं ड्रोइंग को बनाकर complete करूंगा तो सबसे पहले मैं यहां पर skin color ले ले रहा हूं जिससे में बच्चों के जो भी स्किन एरिया हमें विजिबल है उस सब को बनाकर complete कर लो अब मैंने यहां पर skin color के डवल आउट लाइनिंग दी है जहां जहां पर हमें थुद्धा प्रादा इंटेंसिटी ओफ स्किन कलर चाहें नेक्स्ट कलर हम करेंगे ब्लाक कलर यहां पर मैं जो बच्चों के बाल हैं उनको ब्लाक कलर से बनाकर complete करूँआ और जो आइज हैं वो भी तो आप देखरें जैसी ही मैंने आइज बनाई उस ड्रॉइंग में अपने आप एक अलग सी जान आ गईए अब पूरे के पूरे हम हेर्स को बनाकर complete कर लेंगे नेक्स्ट जो हम करेंगे वो है brown कलर जिससे हम बच्चों के जो शूद हैं उनको बनाकर complete करेंगे मैं ब्राउन को लखिया है जो लड़की का जो डुपट्टा है फ्रंट का वह हलका से रेड कलर में मैंने दिया है एंड रेड कलर से मैं बच्चों के मूँ को बना दूँगा एंड लड़की की बिंदी यहां पर हलके न्यूट्रल टोन्स में इन बच्चों के कपड़ों को कलर कर रहा हूँ क्योंकि बहुत ही जादा अगर मैं ब्राइट कलर का इस्तेमाल करूंगा तो फिर हम जो होली के कलर के उपर इंफसिस देने वाले हैं वो चीज थोड़ी कम हो जाएगी इसलिए मैं यहां पर इनके कपड़ों को थोड़ा न्यूट्रल टोन्स में रख रहा हूँ और जो हमारे होली के कलर जो इन बच्चों के कपड़ों के उपर लगे हैं वो बहुत ही जादा वाइब्रेंट दिखेंगे फिर प्यूट्स प्यूट्स झाल झाल तो बच्चों के करपड़े जो हैं और में पूरी तरीक से खतम हो गये हैं अब यहां पर हम फाइनली अब जो भी पिचकारी और करना से उनको करना करना शुरू करते हैं आप मैंने से पहले डाग ब्लू ले लिया है उसमें पिचकारी को कलरा हूँ एन यलो कलर बीच बीच में स्ट्राइप्स के लिए यलो कलर से और जोंकी कपड़ों पे कलर्श लगे हुए हैं उनको करूँगा और बहुत सारे multi colors का इस्तमाल करके मैं इन बच्चों के सारे के सारे dresses को बना कर complete करूँगा तो अब जो हमारा यहां पर जो लड़का है उसके सर के उपर एक गमचा बंदा हुआ है तो उसे भी मैं pink colors से करके complete कर दूँगा उसमें darker shades थोड़ से देखकर उसे complete किया जाएगा यहां पर मैंने bottom में happy holy भी लिखा है और उसे भी हम multi color different different spill हो रहे हैं उसके उपर colors तो इसलिए multi colors से मैं इस पूरे happy holy को भी लिखकर complete करूँगा अब मैंने जहाप यली लिखा है उसे एकदम bold letterings में लिखा है और जो right portions है उस पर तो इसी shadow effect double sketchman stroke से बना कर उसे complete किया है तो इस तरीके से हमारी drawing होती है complete comment section में मुझे बताना मुझे बिल्कुल जिना बूले कि कैसा यह है मारा final review आशर करता हूं कि आपको मेरी आज की यह holy special वीडियो पसंद जरूर आई होगी पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हैं तो subscribe करें और बेल नोटिफिकर जिंदबाय तापकि मैं जब भी कोई नहीं वीडियो अप्टूट करूं का नोटिफिकर से सबसे पहले आपको मिले तो मिलता हूं मैं आपको ऐसी ही और भी art related content के साथ तब तक के लिए take care and happy holy